Hello students, welcome to JK Toppers. So good morning to all of you. यहाँ पर जो है हमारी 1 जून की जो है Current Affairs आ चुकी है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं 1 जून की जो Current Affairs है। यहाँ पर देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है, When is World No Tobacco Day celebrated? तो वर्ल्ड नो टोबैको डे जो है यानी कि ये जो दिन है ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो आपका जो ऑप्शन है वो है बी, यानी कि 31 मई को। ठीक है, 31 मई को जो है ये यानी कि इस दिन जो है वर्ल्ड नो टोबैको डे है वो सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट है आपके पास, यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही जो है इम्पोर्टेंट जो हर एक एग्ज़ाम में रहने वाली है। डेली की जो है हमारी Current Affairs चल रही है। और बाकी अगर आपने अप्रैल मंथ की जो यानी कि अप्रैल और मई मंथ की अभी तक Current Affairs नहीं पढ़ी है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे आपको, अ, लिंक मिल जाएगा। ठीक है, सो वहाँ पर पूरी फुल अप्रैल और मई की जो है Current Affairs मिल जाएगी। अगर वहाँ पर नहीं मिलती है तो प्लेलिस्ट जाके Current Affairs के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी है, वहाँ जाके चेक कीजिए, वहाँ पे आपको डेली की जो है Current Affairs मिल जाएगी। ओके स्टूडेंट्स, सो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, Who has been chosen as a country of focus at the seventieth Mumbai International Film Festival? तो किसने जो है यहाँ पर, अ, इस कंट्री को जो है यहाँ पर चुना है, किसके लिए? Seventieth Mumbai International Film Festival के लिए। तो वो है आपकी कौन सी कंट्री? ऑप्शन सी यानी कि Bangladesh. Clear? So next question है यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, पद्मानंद जहा वो has passed away recently, who was he? ठीक है, तो पद्मानंद जहा जो है ये कौन है? आपके हैं जर्नलिस्ट। ओके, नेक्स्ट है आपके पास, यहाँ पर क्वेश्चन आपको क्या पूछा गया है, Recently the chief minister of which state has launched Aayu app? ठीक है, तो आंसर आप स्टूडेंट्स को दिख ही गया होगा। देखिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए ताकि आपको फिर समझ नहीं आएगी। तो क्वेश्चन जो है मैं आपको समझा रही हूँ। यहाँ पे पूछा गया है कि हालांकि में कौन से कहाँ के जो है चीफ मिनिस्टर जो है उन्होंने जो है आयु ऐप लॉन्च किया है, तो वो है आपकी कौन से स्टेट के, अ, जो सीएम है, कर्नाटका के।
तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि सीएम कर्नाटका के कौन हैं। ठीक है, तो जल्दी से कमेंट करके मुझे बताएं इसका आंसर कि जो है यानी कि सीएम कौन है कर्नाटका के। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, Who has received the Immunization Champion Award by UNICEF? तो किसने जो है यहाँ पर यानी कि इम्यूनाइजेशन चैंपियन अवार्ड जो है जीता है, किसके द्वारा? यूनिसेफ के द्वारा। तो वो है आपके ऑप्शन बी यानी कि आरजे उमर निसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, Who has launched a saving insurance scheme called Bima Ratna? तो किसने जो है यानी कि ये जो इंश्योरेंस लॉन्च की गई है एक स्कीम, सेविंग इंश्योरेंस स्कीम जिसको बोला जाता है बीमा रत्ना, तो ये की है आपके ऑप्शन ए यानी कि एल आई सी ने। ठीक है, किसने? एल आई सी ने। सो एल आई सी की फुल फॉर्म क्या होगी? Life insurance corporation. Okay, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, Where has the ultimate infinite super computer been started recently? तो कौन सी आईआईटी है जिसने अभी क्या किया है, सुपर कंप्यूटर जो है वहाँ पर हाल ही में स्टार्ट किया है? तो वो है आपकी आईआईटी गांधीनगर। ठीक है, next is which country former president Bujar Nishani has passed away recently? ठीक है, कौन सी कंट्री के जो है यहाँ पर फॉर्मर हैं, इधर प्रेसिडेंट का नाम जो है यहाँ पर बुजार निशानी है। हाल ही में जो है यहाँ पर कौन सी कंट्री के फॉर्मर जो है पास किए गए हैं, तो वो है आपकी कौन सी कंट्री? ऑप्शन बी यानी कि अल्बेनियन। नेक्स्ट है आपके पास, Who has been announced as the theme of eighth International Yoga Day? तो कहाँ पर यानी कि क्या चीज़ जो है यहाँ पर अनाउंस की है, थीम क्या है? ऑप्शन ए यानी कि योगा फॉर ह्यूमैनिटी। ठीक है, ये है एट्थ इंटरनेशनल योगा डे जिसको थीम दी गई है yoga for humanity.
सो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, Who has been appointed as its CEO by NARSol? ठीक है, तो सीईओ को जो है यहाँ पर अपॉइंट किया जाता है नैरसल के द्वारा, तो वो कौन है सीईओ आपके? ऑप्शन बी यानी कि Natarajan Sundar. Clear? Next question है आपके पास, Which state government has decided to spend rupees thousand crore for the development of sports sector infrastructure? तो क्या क्वेश्चन पूछा गया है आपको कि कहाँ की स्टेट गवर्नमेंट है जिसने ये फैसला किया है कि वो क्या करेगी, थाउजेंड करोड़ देगी किसको, स्पोर्ट्स सेक्टर को इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। ठीक है, वो क्या करेंगे वहाँ पर डेवलप करेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर को। तो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है? ऑप्शन सी यानी कि असम। क्लियर? सो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, Who has been honoured with the Doctor V Shantaram lifetime achievement award recently? हाल ही में जो है इनको जो है लाइफ टाइम जो है अवार्ड मिला है, अचीवमेंट अवार्ड, तो वो कौन है इसके ऑनर? ऑप्शन बी यानी कि संजीत नार्विकर। ठीक है, नार्विकार जो है यानी कि संजीत नार्विकार, ऑप्शन बी जो है ये आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, Recently Tata Motors has signed an agreement to buy the Ford India plant of. हाल ही में टाटा मोटर ने जो है एग्रीमेंट साइन किया है क्या खरीदने के लिए, फोर्ड के लिए। ठीक है, इंडिया प्लांट फोर्ड, तो वो है कहाँ का? ऑप्शन सी यानी कि गुजरात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को थोड़ा जूम कम कर देते हैं, हालांकि मैं आपको यहाँ पे दिख जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, Who inaugurated the thirty ninth commanders conference of the ICG? ठीक है, थर्टी नाइन्थ कमांडर्स हैं जो आईसीजी के, तो वो कौन है आपके? ऑप्शन बी यानी कि राजनाथ सिंह।
क्लियर? सो चलिए लास्ट क्वेश्चन आपको है करंट अफेयर्स का। इसमें पूछा गया है when has sent a consignment of four, uh, sorry, 40,000 metric tons of diesel to which country? ठीक है, तो इंडिया जो है ये भेजेगी, कंसाइनमेंट किया है इसने, यानी कि चालीस हज़ार मैट्रिक टन डीजल का, कौन सी कंट्री में? ऑप्शन सी यानी कि श्रीलंका। क्लियर? सो चलिए ये थी आज की हमारी 1 जून की करंट अफेयर्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। मैंने आपको हर बार बताती हूँ कि हर एक एग्ज़ाम में जो है हर एक सिलेबस में मेंशन किया गया है करंट अफेयर्स। ठीक है, तो करंट अफेयर्स जो है वो आपको डेली वाइज में आपको यहाँ पर क्लास होती है। तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि डेली की जो है यहाँ पर आपको क्लासेस मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye students, take care.